नमस्कार, आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि हम रेकी से अपना कफ, कोल्ड, सर्दी जुखाम किस तरीके से ठीक कर सकते हैं सर्दी जुखाम जैसे ही मौसम बदलता है, बच्चे, हम लोग सभी सर्दी जुखाम से परिशान होने लगते कभी-कभी तो बुखार भी आने लगता है, सरदर्द होता है, बहुत इरिटेशन होता है सर्दी जुखाम में तो हम रेकी की मदद से किस तरह से अपनी सर्दी जुखाम को ठीक कर सकते हैं, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगी देखिए, मैं आपको पांच पॉइंट्स बताऊंगी कि ऐसे कौन से पांच पॉइंट्स हैं, जिन पांच पॉइंट्स पर आप हीलिंग देंगे, तो आपको एक से दो दिन में आपका सर्दी जुखाम पूरी तरह निकल जाएगा वैसे तो रेकी में ये है कि अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आता है, तो आप रेकी अपनी रेकी शक्ती को कॉल करके, आप जहां भी हीलिंग देंगे, अपने थ्रोट पे देंगे, सर पे देंगे, जहां भी आप हीलिंग देंगे, तो आपकी हीलिंग वहां पूरे शरीर में हीलिंग की जरूरत है तो अगर आप सर्दी जुखाम में भी हीलिंग देंगे तो आपको आराम मिलेगा ही आपको रिजल्ट उससे मिलेगा ही फिर भी मैं आपको पांच पॉइंट्स बता रही हूं जो कि अगर मालीजी आप खुद है या आपका क्लाइंट ह है जिसको सर्दी जुखाम है तो किन पांच पॉइंट्स पे आपको हीलिंग देनी है यह मैं आपको बताऊंगी तो हम शुरूरत करते हैं अपने पहले पॉइंट्स से पहली उससे भी पहले सिंबल की बाद देखिए सिंबल जिस भी लेवल पे आप हैं उस लेवल के energy देता है कुछ भी नहीं है आपको अगर हर पर्टिकुलर सिच्वेशन के लिए यह नहीं सोचा जा सकता कि सिंबल अलग से बना होगा चोकुरे सिंबल है सबसे पावर्फुल सिंबल है हर हीलिंग में आप इसको यूज कर सकते हैं अगर आप मास्टर है तो आप वो सिंबल्स भी यूज करिए तो रेकी सिंबल्स के लिए बहुत जादा सोचने और परिशान होने की जरूरत नहीं है कि आपको समझ में नहीं आ रहा कौन सा सिंबल डाले जब कुछ भी समझ में नहीं आता है तो चोकुरे दायकोमी और सफिशियंट है तो आप अप एली हीलिंग आपको कहां देनी है नाक के दोनों साइड इस तरह से ऐसे आपको यह पोस में रखना है अगर आप क्लाइंट को हीलिंग दे रहे हैं तो आपके हाथों की पोजिशन यह रहेगी मतलब नाक के दोनों साइड से आपको कवर कर लेना है अपने चोकुरे दायकोम और नाग के इस तरफ या तो ऐसे अगर क्लाइंट को आप दे रहे तो आपका यह पोज रहेगा इस तरीके से और आप खुद को दे रहे तो आप इस तरह से कवर कर लीजिए मतलब आपके नाग के दोनों साइड में हीलिंग मिल जाए इससे क्या होगा जो आपकी नाग बंद है आपको साइनस हो रहा है और जो ब्लॉकेज हो रही है जो से हमको सांस लेने में तकलीफ हो रही है जब रनी नोज हो रही है वो तुरंत हील हो जाएगी अगर आपने दो बार तीन बार दिन में ऐसे दे दिया तो आपको शाम तक ही आराम आने लग जाएगा अगर आप न पॉइंट आपका यह हो गया कि आपको यहां पर हीलिंग देनी है दूसरा पॉइंट है टैंपल्स आपको कैसे हीलिंग देनी है आप यहां से रखके इस तरह हीलिंग देनी है इस तरह आपको यहां पर कवर करके ऐसे हीलिंग देनी है इस तरह हीलिंग देने से क्या होता है ज बहुत अनीजी हम फील करते हैं तो इसलिए एक जगे की जगे हम इन पांच पॉइंट्स पर हीलिंग देंगे तो हमको एक दिन के बाद ही आराम आना शुरू हो जाएगा तो second point आपका हो गया ये वाला इस point पर आप ऐसे healing देजिए अगर आपका client को दे रहे हैं तो आप अपने हाथों को इस तरह से आपकी हाथ आजाएगे यहां तक टच होंगे ताकि यहां से लेकर पूरा ये area पूरा आपका healing से cover हो जाएगा इससे क्या होगा जो आपको headache हो रहा है जो बहुत सरफट रहा है सरदर्ध हो रहा है उसमें आपको तुरंत आरामा जाएगा जैसे आप 10 मिनट healing देंगे आपको headache में भी आरामाना शुरू हो जाएगा इसके बाद सरदी जुखाम में चाहे आपको कोई भी symptom दिख रहे हो किसी भी तरह क्याए बुखार आ रहा हो या अपको दर्ध जादा हो रहा हो पहली चीज़ है आपको कान, कान एक ऐसा जगह है जहां पर आपने healing दी मतलब सर्गी का कोई भी symptom हो, जुखाम का कोई भी symptom हो, थर्ड पॉइंट है आपका ears, आपको कान में यहां healing देनी है, इस तरह, इस तरह, यह, यह point अकेला भी काफी है, अगर आप सर्गी जुखाम में पूरे 5 points को नहीं दे पा है, तो यह आपका हुआ third point, third point cold से related जितने भी symptom होगे, बुखारा रहा होगा, सरदर्द हो रहा होगा, सारे इस से minimize होने लगेंगे, तो third point बहुत important है, यहां पर इस तरह के से healing देना बहुत important है, अच्छा, अब आता है fourth point, fourth point आपको कहा healing देना है, सर, पीछे, सर के पीछे, आपको दोनों हाथ रखने है, आपके दोनों हाथ आपको कैसे, किस pose में रखने है, इस तरह से, ऐसे, इस तरह से, इस तरह से, इस तरह आप सर के, यह back वाला जो हिस्सा है आपको यहां पर healing देना है, अगर आप client को दे रहे हैं, तो याद रखें कि यह जो आपके दोनों हा आपको देनी है बेक पोर्शन में यह जो बैक पोर्शन में आप हीलिंग देंगे इससे आप एकडम रिलाक्स हो जाएंगे इससे रिलेक्सेशन के लिए क्योंकि सर्दी जुखाम दिखने में तो बिमारी का रूप भी नहीं हमको लगता कि हम बिमार हैं दूसरों को हम नहीं आप 10 मिनट आदा घंटा आराम करेंगे तो आपको जुखाम में बहुत आराम आ जाएगा तो यह हो गया आपका फॉर्थ पॉइंट अब जो फिफ्थ पॉइंट बचा वो है आपका थ्रोट सर्दी जुखाम होती है सबसे पहले हमारा थ्रोट कंजक्शन होने लगता है आ इस तरीके से यह हुए आपके पांच पॉइंट जो सर्दी जुखाम से जुड़े हुए जितने भी हमारे सिंटम्स हमारे शरीर में दिखते हैं हमको वो सारे सिंटम्स को कबर कर लेगा तो अगर आप एक घंटा अदा गंटा निकालके अगर पांच-पांच मेंट इन सभी अगर आप ढले में खराश जादा वह रही है तो अप यह थोड़ा जांधिक जादा आप आप यहाँ पर थोड़ा जांधा डेदीजिए तो इस तरीके से हूता है कि यह सारे सिंटम्स इसमें आपके जुखाम के कबर हो जाएएंगे अगर इस तरह आपने healing दी तो एक दिन के बाद दूसरे दिन समझ लीजिए आप पूरी तरह आराम में आ जाएंगे अगर आप में पांच साथ मिनट ऐसे हर पॉइंट पे पांचों पॉइंट्स पे healing दी आप तो यह हुए कि हम रेकी की मदद से अपना सर्दी जुखाम कैसे ठीक कर सकते हैं और साथियों सिंबल के लिए जो सिंबल आपके पास है आप वो इस्तेमाल कर लीजिए आप सर पे देते वक्त सेहिकी स्तेमाल कर लीजिए साथ में चोकुरे सेहिकी इसका सेंडविच बना लीजिए अकेले चोकुरे से अगर आप फस्ट लेवल में है तो अ को से बाट का सब्सक्राइब